लाइफ इस गेम यदि तुम इसे किलाडी की तरह केलते हो तो जीद सकते हो, लेकिन यदि दरसक की तरह देखते हो तो सिर्फ ताली बजा सकते हो या दुखी हो सकते हो पर जीद नहीं सकते सक्सेस का मिलना तो तै है सक्सेस का मिलना तो तै है देखना तो ये है कि आप उसकी कितनी कीमत चुकाने को तयार है आपका आने वाला कल कैसा होगा ये इस बात पर डिपेंड करता है कि आप आज अपने बारे में क्या सूचती हो आपका जो डर है ये आपको खतम कर देगा नजदीकिया उस डर को ही खतम कर देगी फैसला तो आपको करना है कि आप किसे चुन रहे हैं आपका आत्म विश्वास हमेशा आपके पास होता है उसे तो महसूस करने के लिए सिर्फ आपको वर्दमान में जीने का अभ्यास करना है लगातार चलते रहना लक्ष निश्चित ही तुम्हारा होगा जीवन को दिसा देने के लिए परपस का होना उतना ही जरूरी है जितना कि सरीर के लिए ऑक्सीजन इससे पहले कि जो परिस्तितियां है तुम्हारी जिन्दिगी की तिसा बदल दे उठो साहस दिखाओ और अपनी परिस्तितियों को ही बदल डालो यदि आप जिन्दिगी में खुश नहीं हो तो दूसरों की कुशी का कारण बनना शुरू कर दो आप तो अपने आप ही कुश रहने लग जाओगे जब आप अपने आप पर यकीन करने लगते हैं तो लाइफ में चमतकार होने लगते हैं यदि आप अपनी वास्तविक समताओं को परखना चाती हो तो लाइफ में रिस्क लेना शुरू कर दो हमेश्व याद रखो सपता के लिए किया गया आपका अपना संकल किसी भी और संकल से ज़्यादा महत्वन नहीं रखता है तुमारा सबसे बड़ा दुस्मन तुम्हें उतना नुकसान नहीं पहुँचाएगा जितने की तुमारे कराब विचार आप तब तक नहीं हार सकते जब तक की आप प्रयास करना नहीं छोड़ देते एहंकार घमंड ये तो ग्यान का उल्टा है जितना ग्यान होगा उतना ही कम एहंकार होगा मुझमें कोई प्रतिवा नहीं है लेकिन बस मैं इतना जानना चाती हूँ कि तुम्हें सपने ज़्यादा से ज़्यादा देखने है तब ही तुमारे सपने सचोंगे स्टूडेंट की सबसे महच्वपुन विशेष्टा होती है कि वो प्रश्न करे प्रश्न करे सपने देखो सपने विचारों में ही बदलते हैं और विचार क्रिया में बदलते हैं महानकारे तागत से नहीं लगातार लगी रहने से होते हैं अगर तुम अपनी जिन्दगी अपनी तरीके से नहीं जियोगे तो लोग अपनी तरीके तुम पर लाते हैं तुम कभी नहीं जी सकते हैं जब तक तुम शुरू नहीं करते हैं इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि तुम कितनी गलती करते हो या कितनी धीरे बढ़ रहे हो उन लोगों से बहुत आगी हो जो पिल्कुल कोशिश ही नहीं करते हैं यदि आप वही करते हो जो आप गुशाशा करते आए हो तो आपको उतना ही मिलेगा जो हमेशा से मिलता आया ह इवल वही यात्रा असंबव है जो अभी तक आपने शुरू ही नहीं की इसलिए हमेशा ध्यान में रखिए कि आपका सफल होने का संकल इसी भी और संकल से इंपोर्टेंट है मेरी कोई पॉलिसी नहीं है मैं हर दिन अपना बैस्ट से बैस्ट ट्राइ करती हूं सफल लोग क का सफल अनंद होता है अगर तुम दर्द सहने को तयार हो तो सफल होने को भी तयार हो जाओ अगर तुम सीखने की इच्छा नहीं रखते तो कोई तुम्हें नहीं सिखा सकता और अगर तुम सीखना चाते हो तो कोई तुम्हें रोग नहीं सकता सफल वो होते हैं जो अपने झाल झाल